Hello dear students, hello dear student, आप सभी कैसे हो? आप सभी अच्छे होंगे। AGRIEXAMPUR के ऑनलाइन डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आप सभी का तहे दिल से स्वागत है। बहुत सारे स्टूडेंट कह रहे थे, कॉल आ रहा था बार बार मुझसे, मुझको कि सर आपका ऑफलाइन बैच जो है ए, ए, कब स्टार्ट होगा, इंग्लिश और हिंदी मीडियम का बैच। स्पेशली JET और ICAR वाले बच्चों का फ़ोन आ रहा था क्योंकि उस, उनकी काउंसलिंग कंप्लीट हो चुकी है। जिनको गवर्नमेंट कॉलेज है उन बहुत सारे स्टूडेंटों को गवर्नमेंट कॉलेज मिली है, जिन्होंने मेरे, मुझे, मुझसे अच्छे से उन्होंने पढ़ाई की है, मैंने उनको पढ़ाया है। आज वो तहे दिल से, ए, मुझे इस तरीके से, ए, अभिनंदन कर रहे हैं, कह रहे हैं कि सर आपकी वजह से, आपके मोटिवेशन की वजह से, आपके नॉलेज की वजह से आपने कहीं ना कहीं हमको अच्छा सिखाया है और आज हमें गवर्नमेंट कॉलेज मिल गई है। और तो इसके लिए आपको शुक्रिया, thanks देना चाहते हैं। कोचिंग में भी आकर कई स्टूडेंटों ने मुझे धन्यवाद दिया है, बहुत बहुत उनका मैं आभार प्रकट करता हूं कि ऐसा, अ, दिल और प्रेम आपका है, मेरे प्रति स्नेह है, प्रेम भाव है, क्योंकि मेहनत देखकर आप सभी लोग जो है, सभी स्टूडेंट हैं, सभी रसगुल्ले हैं, वो ज़रूर सल-, सलाम करते हैं। तो इन्हीं ऑफलाइन बैच को हम स्टार्ट कर रहे हैं। एक नया हमारा जो ऑफलाइन बैच है स्टार्ट किया है, हमारा जो पुराना बैच है वो भी चल रहा है। अब एक नया ऑफलाइन बैच हमने स्टार्ट किया है स्पेशली JET, ICAR और CUET के लिए, सेंट्रल यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट के लिए इंग्लिश और हिंदी माध्यम का एक नया बैच का अनाउंस हमने किया है। AGRIEXAMPUR की टीम ने अनाउंस किया है कि स्टूडेंटों का बहुत सारी क्यूरी आ रही थी, कॉल आ रहे थे कि सर एक नया सेपरेट बैच चलाओ, हम ओल्ड बैच में नहीं आना चाहते हैं, हम एक नए बैच में पढ़ना चाहते हैं। तो ध्यान रखिए, जल्दी कीजिए और मेरी बात को ध्यान से सुनिए। हमने ऑफलाइन बैच जो है हमने स्टार्ट कर दिया है और मैनली आपको पता है इंग्लिश और हिंदी मीडियम का बैच जो है हमने अनाउंस कर दिया है। आपको पता है हमारे जो ऑफलाइन बैच हैं वो हिंदी और अंग्रेजी माध्यम में 3 अक्टूबर, ध्यान रखना, गांधी जयंती के दू-, दूसरे दिन यानी कि 3 अक्टूबर को हमारे नए ऑफलाइन बैच हमने स्टार्ट कर दिए हैं। तो ध्यान रखना, कहते हैं कि जुनून और संघर्ष तो जब दोनों चीज मिल जाती हैं, हार्ड वर्किंग के साथ जुनून मिल जाता है, दोनों आपस में मिलकर जब तैयार होते हैं तो बहुत शानदार रसगुल्ले तैयार होते हैं, मतलब जबरदस्त चाशनी वाले रसगुल्ले तैयार होते हैं। और वही हम सिखाते हैं, वही हम परि-, अ, अ, जुनून और संघर्ष हम सिखाते हैं। साथ में हम पढ़ाई का एक अच्छे तरीके का माहौल दे रहे हैं, क्योंकि नए नए संस्थान हैं, नए नए ऑफलाइन बैच हैं, तो हम इंडिविजुअल स्टूडेंटों के ऊपर कवर कर रहे हैं, इंडिविजुअल स्टूडेंटों को हम समझा रहे हैं, इंडिविजुअल स्टूडेंट को हम वो माहौल देंगे जो उस स्टूडेंट को चाहिए। डेली टेस्ट सीरीज के साथ साथ आपको हर वीकली टेस्ट सीरीज और एक इंडिविजुअली स्टूडेंट के ऊपर फोकस रहेगा।
और हम आपको गारंटी से बताते हैं कि आपने हमारा साथ दिया, हमारे को, को मुख्य रूप से कि हम जिस तरीके से गाइडलाइन करेंगे उस हिसाब से आपने पढ़ाई की, तो निश्चित रूप से आपको एग्रीकल्चर भारत की टॉप मोस्ट एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी आपको मिलेगी, चाहे वो भारत की हो चाहे वो राजस्थान की हो। यदि आप हमारे को कोऑपरेट करते हो, आप हमारे की गाइडलाइन को फॉलो करते हो, तो निश्चित रूप से एक ऐसा वातावरण हम आपको देंगे, हम AGRIEXAMPUR का परिवार, जिससे आपको अपनी अपना जो सपना है, अपनी सफलता पाने का जो सपना है, आपके मुख्य रूप से आपके लक्ष्य का जो फोकस है वो हम पूरा करने के मुख्य रूप से पूरे तरीके से हम तहे दिल से इसमें प्रयास करेंगे, सतत प्रयास करेंगे, अतत प्रयास करेंगे और इस संघर्ष और जुनून की जिद में आपका हम सिलेक्शन आपके लिए लेकर जाएंगे। तो ज्वाइन करना ना भूलें, आपको आना है, आपको तैयारी करनी है। AGRIEXAMPUR के परिवार से जुड़ो, AGRIEXAMPUR से जुड़ो, निश्चित रूप से आप सफल होकर जाओगे। ये हमारा आपसे वादा है, हम वादे झूठे नहीं करते हैं, ये हमारा वादा है। आप हमारे एक तरीके से हमारे परिवार के साथ आकर जुड़ो, एक तरीके से संस्थान के आकर जुड़ो और हमारे जो एक तरीके का वातावरण है, हम वो एक तरीके का वातावरण आपसे देना चाह रहे हैं। तो निश्चित रूप पर आपका आप जोकर आप, आप जुड़ो। हम मुख्य रूप से आपको बता ही देते हैं कि ये जो है मुख्य रूप से जो है हमारा जो एड्रेस है, इस एड्रेस पर भी आप आकर बता सकते हो हमारे को। देखो यहां पर जो एड्रेस है वो मुख्य रूप से जो है हमारा जो एड्रेस है वो है त्रिवेणी चौराया, गोपालपुरा बाईपास, जयपुर। हमारा जो एड्रेस है वो कहां पर है बेटा? हमारा जो एड्रेस है वो त्रिवेणी चौराया, त्रिवेणी चौराया गोपालपुरा बाईपास। कहां पर है? त्रिवेणी चौराया गोपालपुरा बाईपास, गोपालपुरा बाईपास, गोपालपुरा बाईपास हमारा ये एड्रेस रहेगा, ध्यान रखना, त्रिवेणी चौराहा। अब आपको पता है कि जब भी आप जयपुर सिंधी कैंप पर आते हो, वहां से आप गोपालपुरा बाईपास के लिए आप ओला कैब करके या बस के सहायता से आ सकते हो और वहां पे पड़ता है त्रिवेणी चौराहा, HDFC bank के पास में हमारा ऑफिस है। तो आप जरूर आकर यहां पर हमसे क्यूरी कीजिए, काउंसलिंग कीजिए और आपको अच्छा लगे माहौल तो दो तीन दिन का डेमो क्लास लेकर देखिए। और स्पेशल बैच हमारा स्टार्ट किया गया है JET, ICAR और CUET का, हिंदी और इंग्लिश माध्यम में दोनों बैच में, बाईलैंग्वेज बैच में हमारा बैच चल रहा है। अंग्रेजी माध्यम वाले स्टूडेंट भी ज्वाइन कर सकते हैं, हिंदी माध्यम वाले स्टूडेंट भी ज्वाइन कर सके। तो देरी किसकी, देर किस बात की, अब काउंसलिंग भी हो गई है। जो रसगुल्ले मुख्य रूप से अब यूनिवर्सिटी पाने का सपना साकार करना है उनको, तो निश्चित रूप से ज्वाइन करें हमारा AGRIEXAMPUR परिवार। और ऑनलाइन कोर्स लेने के लिए JET, ICAR, BHU या एग्रीकल्चर सुपरवाइजर का ऑनलाइन कोर्स लेने के लिए भी हमारा एप्लीकेशन डाउनलोड करो। वहां पे आपको AGRIEXAMPUR एप्लीकेशन डाउनलोड करो, उसके बाद में प्ले स्टोर में जाकर एग्रीकल्चर सुपरवाइजर का लाइव कोर्स आप ले सकते हो, रिकॉर्डेड कोर्स आप ले सकते हो। तो फिर देर किस बात की, आपको एग्री एग्जाम के परिवार से जुड़ना है और अपने सफलताओं में चार चांद लगाना है। इसी के साथ बहुत बहुत धन्यवाद।